नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Divya Astro में। कजली तीज अर्थात बड़ी तीज से संबंधित दो कथाएं मैं पहले अपने चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ। आप Teej माता का जब व्रत रखें तो उन्हें अवश्य श्रवण करें। अब मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सातुडी तीज की तीसरी कथा। किसी गांव में एक जाट था। उस जाट ने दो विवाह किए थे। दोनों से उसे एक एक लड़की हुई। कुछ समय बाद जो उसका पहला विवाह की हुई जाटनी थी उसकी मृत्यु हो गई। अब सौतेली माँ अपनी बेटी को तो बहुत ही प्यार से रखती, उससे घर का कोई कामकाज नहीं करवाती और जो उसकी सौतेली बेटी थी उससे सारे घर का कामकाज करवाती थी। दोनों लड़कियां धीरे धीरे बड़ी हो गई। एक दिन जाटनी ने अपने पति से कहा, मेरी बेटी के लिए अच्छा खासा पैसे वाला घर का वर देखना जहां वो बहुत ही खुश रहे, और सौतेली के लिए कोई भी आप साधारण सा घर देख लेना। दोनों बेटियां बड़ी हो गई हैं, उनका विवाह करना है। जाट ने दोनों लड़कियों की सगाई करके विवाह कर दिया और जैसा कहा ठीक वैसा ही अपनी खुद की जो बेटी थी उसके लिए तो अच्छा खासा पैसे वाला उस जाटनी ने घर देखा और सौतेली के लिए एक बिल्कुल साधारण सा घर। सौतेली जो बेटी थी वो बहुत ही समझदार थी और बहुत ही मेहनती थी। ससुराल वाले उससे बहुत ही खुश थे। जाटनी की जो बेटी थी खुद की, वो ना तो काम का ज़्यादा जानती थी और वो बहुत ही अकड़ में भी रहती थी, इसलिए ससुराल वाले उससे बहुत ही दुखी हो गए। कुछ दिन बाद जाट दोनों को लेने गया। पहली वाली के ससुराल वालों ने उसकी बहुत बड़ाई की, कहा कि आपकी बेटी बहुत ही संस्कारी है। लेकिन दूसरी वाली के ससुराल वालों ने उसकी बहुत बुराई की और कहा, ले जाओ अपनी बेटी को, ये ना तो घर का कोई कामकाज ढंग से करती है और दूसरा बहुत ही अकड़ में भी रहती है। जाट दोनों को अपने घर ले आया और सारी बात उसने जाटनी को बता दी। जाटनी अपनी बेटी से हर काम फिर से करवाने लग गई। उसे लगा अब इस बहाने मेरी बेटी थोड़ा बहुत काम सीख जाएगी। फिर कुछ ही दिनों बाद भादवे की Teej आ गई। दोनों बहनें पूजा करने गई तो पहली लड़की ने कहा, हे नीमड़ी माता, तू मीठी है, जैसी मुझे भी मीठी रखना। और दूसरी ने कहा, नीमड़ी माता तू तो कड़वी है। माँ ने सुना तो उसकी समझ में सारी बात आ गई और उसने तुरंत अपनी बेटी से कहा, वापस जाकर नीमड़ी माता की पूजा करो और कहो कि हे माता, जैसी आप मीठी हैं वैसे ही मुझे भी मीठी रखना। तो फिर उसकी लड़की ने फिर से नीमड़ी माता का पूजन करके कहा, मुझे भी आप जैसी मीठी रखना। इससे नीमड़ी माता उस पर भी खुश हुई और जब वह वापस अपने ससुराल गई तो ससुराल वाले भी उससे खुश रहने लग गए। अतः नीमड़ी को पूजकर सुबह नीमड़ी के पत्ते खाए वह सातु जब आप पासे तो उस समय आप हमेशा ये ना कहे कि नीमड़ी माता तू कड़वी है, ये कहे कि नीमड़ी माता तू मीठी है और जैसी आप मीठी है वैसे ही हमें मीठी रखना।
तो हे Teej माता, जैसे नीमड़ी माता की उन दोनों बहनों पर कृपा हुई, वैसे ही सब पर आप अपनी कृपा रखना। धन्यवाद।